नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel rare facts में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे भारत के पांचवें राष्ट्रपति श्री fakhruddin ali ahmed जी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, 1925 में नेहरू से इंग्लैंड में मुलाकात के बाद वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हो गए। उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया। वे 24 अगस्त 1974 से लेकर 11 फरवरी 1977 तक राष्ट्रपति रहे थे। फखरुद्दीन अहमद के दादा खलीलुद्दीन अली अहमद असम के कचारी घाट से थे। अहमद का जन्म 13 मई 1905 को दिल्ली में हुआ था। उनके पिता कर्नल जलनूर अली थे, जो कि एक अंसार जाति के थे और उनकी मां दिल्ली के लोहारी के नवाब की बेटी थी। अहमद को गोंडा जिले के सरकारी हाई स्कूल और दिल्ली सरकारी हाई स्कूल में शिक्षित किया गया। उच्च शिक्षा के लिए वे 1923 में इंग्लैंड गए, जहां उन्होंने सेंट कैथरीन कॉलेज कैम्ब्रिज में अध्ययन किया। 1928 में उन्होंने लाहौर उच्च न्यायालय में कानूनी अभ्यास आरंभ किया। fakhruddin ali ahmed 1931 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़ गए। जवाहरलाल नेहरू जी के सुझाव पर वे मुस्लिम आरक्षित सीट पर चुनाव लड़े और जीते। 1938 में बारदौली के नेतृत्व में उन्हें वित्त मंत्री भी बनाया गया। 1940 में सत्याग्रह आंदोलन एवं 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के समर्थन की वजह से वो जेल गए। उन्होंने 3 साल से ज्यादा समय जेल में बिताया। 1952 में असम के राज्यसभा के लिए वो निर्वाचित हुए। इसके बाद 1957 से 1967 तक वो असम के विधायक रहे। 1971 से दोबारा केंद्रीय राजनीति में वो आए और कई मंत्रालय उन्होंने संभाले। राष्ट्रपति पद के लिए नामित होने से पहले वह खाद्य एवं कृषि मंत्री के रूप में कार्यरत थे। 1974 में प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने अहमद को राष्ट्रपति पद के लिए चुना और वे भारत के दूसरे मुस्लिम राष्ट्रपति बन गए। इंदिरा गांधी जी के कहने पर उन्होंने 1975 में अपने संवैधानिक अधिकार का इस्तेमाल किया और आंतरिक आपातकाल की घोषणा की थी। 11 फरवरी 1977 में हृदय गति रुकने से उनका कार्यालय में ही निधन हो गया था। उस समय उनकी उम्र 72 साल थी। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।